नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आज बात करेंगे how to deal toxic people. Toxic लोग आ, भरे पड़े हैं हमारे आसपास, टॉक्सिक लोग भरे पड़े हैं, लेकिन अब हमें यही नहीं समझ में आता कि हम क्या करें। हम गलती ये करते हैं कि हम ना उन्हें अपनी एनर्जी देना शुरू कर देते हैं। हम उनके ऊपर जैसे ही ध्यान लगाते हैं तो उनकी वो जो नेगेटिव एनर्जी होती है ना, वो हम पर अपनी छाप छोड़नी शुरू हो जाती है। बजाय इसके इसे सही तरीके से अगर आप डील कर लेंगे तो आपकी एनर्जी वेस्ट भी नहीं होगी और उनकी जो नेगेटिव छाप है वो आपके ऊपर छूटेगी भी नहीं। देखिए, अगर आपके भी इर्द गिर्द टॉक्सिक लोग हैं और आप नहीं अफेक्ट होना चाहते हो तो टॉक्सिक लोगों को किसी भी प्रकार का रिएक्शन मत दो। वो कैसे भी एक्शन करते हैं ना, रिएक्शन ही उनके लिए सबसे ज्यादा मजेदार चीज होती है। वो चाहते हैं, वो अपने एक्शन के थ्रू चाहते हैं कि उनको रिएक्शन मिले, और जैसे ही हमारी तरफ से कोई रिएक्शन जाता है ना, वो एकदम रिलैक्स हो जाते हैं। भले ही वो रिएक्शन कैसा भी क्यों ना हो, हम चिल्ला रहे हो, हम चीख रहे हो, हम रो रहे हो, हम दुखी हैं, हम नेगेटिव होके कुछ भी बातें बोल रहे हैं। अब आप देखिए उस इंसान ने किया क्या है आपके साथ में। आपके एक रिएक्शन से तो सारी परेशानी आपको आ गई। अब जैसे एक इंसान कोई एक नेगेटिव बहुत ही गंदा सा कुछ कमेंट लिख करके जाता है, ठीक है, उसका पूरा का पूरा फोकस ही ये बात पर है कि इसे देखो और अब तुम ट्रिगर हो जाओ, अब तुम परेशान हो और इस बात का जवाब दो। अगर उस बात का कोई जवाब ही ना दिया जाए तो, उस पर कोई रिएक्शन ही ना दिया जाए तो फेल फेल हो गया। वो फिर करे, फिर उसको कोई रिएक्शन नहीं मिला, वो फिर करे, फिर उसको कोई रिएक्शन नहीं मिला, वो फिर करे, फिर उसको कोई रिएक्शन नहीं मिला। मैं सच में बता रही हूँ, मैं खुद ये करती हूँ। जब मैं ये देखती हूँ ना कि मतलब कोई इंसान बहुत ही नेगेटिव कमेंट कर रहा है या बहुत ही नेगेटिव कुछ बोल रहा है, तो मैं उसे कुछ भी नहीं बोलती हूँ। जहाँ मुझे लगता है कि ठीक है, इसको कुछ थोड़ा सा समझा करके चीजों को देखा जा सकता है, एक बार समझाया, एक बार बोला, जब मुझे लगता है कि कोई कुछ नहीं कर रहा है तो छोड़ देती हूँ। अब यहाँ पर बात आ जाती है, यार सबकी जिंदगी कमेंट में थोड़ी ना उलझी हुई है, तो मैं ये रियल लाइफ लोगों की भी बात कर रही हूँ। रियल लाइफ में भी जब मैं ये देखती हूँ ना कि ये टॉक्सिक हैं, मुझे पता है ये बात ही इसलिए करेंगे कि मैं ट्रिगर हो जाऊं और मैं रिएक्ट करूं, लेकिन मुझे रिएक्ट ही तो नहीं करना, यही तो सीखना है, यही तो कला है। मैं नहीं कर रही रिएक्ट, क्योंकि इनके अंदर जो भी है वो रिफ्लेक्ट हो रहा है और वो मुझे देने की कोशिश कर रहे हैं।
अगर मैं इनके सामने रिसीवर बन गई तो ही मैं रिएक्ट करूँगी और मैंने रिएक्ट कर दिया तो मैं रिसीव कर लूँगी। तो वो क्या दे रहे हैं? जो उनके अंदर है। देखिए, अगर किसी इंसान के अंदर ना इनसिक्योरिटीज भरी होंगी, डाउट्स भरे होंगे, टेंशन भरी होंगी, जेलसी भरी होगी, वो अंदर ही अंदर एक नेगेटिव इंसान होगा, वो आपसे कोई मुकाबला कर ही नहीं पा रहा होगा, तो वो क्या करेगा ना, वो आपकी तरफ वो एनर्जी भेजेगा। आप अपनी तरफ एक बार लग करके जरा देखिए, आप किसी चीज से बहुत इरिटेट हो रखे हो, ठीक है, किसी चीज को लेकर के आपके मन के अंदर से चल रहा है, इसको तो ये तो मुझे मिल जाए ना तो इसका मैं मुँह तोड़ दूँ, मान लीजिए ऐसा चल रहा है, ठीक है, और वो सामने वाला इंसान आपके सामने आ गया तो आप जरूर कुछ ना कुछ कर दोगे। अभी आपने ऐसा क्यों किया? क्योंकि वो आपके अंदर था, यानी कि ऐसे ही सामने वाले के अंदर वो है और वो अंदर ही अंदर वैसा इंसान बन चुका है। सालों साल वो चीज उसके अंदर पनप पनप करके ना वो नेगेटिव चीज बन चुकी है। तो नेगेटिव इंसान आत्मा नहीं होती उनकी, लेकिन उनकी चीजें, उनकी अपब्रिंगिंग, उनका चीजों को लेने का तरीका, उनको चीजों को हैंडल करने का तरीका, वो खुद भी रिएक्ट करते हैं ऐसे ही। वो बाहर जाते हैं, उनको जब उनसे ऊपर कोई कोई मिल जाता है और वो अपनी नेगेटिव एनर्जी उन पर छोड़ रहा हो तो वो तुरंत रिएक्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने कभी सीखा ही नहीं कि मुझे रिएक्ट करना ही नहीं है, क्योंकि वो रिएक्ट करते ही उनकी नेगेटिव एनर्जी मेरी हो जाती है। वो रोना मेरा हो जाता है, वो दुख मेरा हो जाता है, वो तकलीफ मेरी हो जाती है, वो ओवर थिंकिंग मेरी हो जाती है, वो परेशानियाँ मेरी हो जाती है। सच में मैं ये डिजर्व करती हूँ? सीरियसली इस इंसान का वो गुस्सा या वो जो भी एक्शन था वो इतना ज्यादा पावरफुल है कि मैं ले सकती हूँ? अगर मैं ले सकती हूँ ना तो पक्का मैं वीक हूँ, मुझे अपने पावरफुल होने पर काम करना है। और ये मैं रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर घर में रहते हुए लोग, पास पड़ोस में रहते हुए लोग, ऑफिस में रहते हुए लोग, मैं इन सब की बातें यहाँ पर कर रही हूँ। अपने माइंड की शांति को किसी भी इंसान को भंग मत करने दो, उससे ज्यादा कीमती कुछ नहीं है। आप किसी की शांति भंग मत करो, लेकिन वो किसी में आप भी आते हो, आप भी कोई हो, दूसरों के लिए आप भी किसी हो, आप भी कोई और इंसान हो, तो अपनी शांति भंग क्यों करने देते हो? इस दुनिया में माइंड की शांति से ज्यादा कीमती कुछ नहीं है। लोगों ने बड़े-बड़े साम्राज्य छोड़ दिए हैं अपनी मानसिक शांति को प्राप्त करने के लिए, अपने आप को प्राप्त करने के लिए, अपने आप को जानने के लिए। और अगर आपको ऐसे लोगों के ऊपर से रिएक्शन को छोड़ना पड़ रहा है तो it is not a big deal, it is not a big thing. छोड़ दो, कुछ नहीं है, मुझे नहीं करना रिएक्ट। कितनी बार करोगे तुम ये? एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार, बीस बार। जब रिएक्शन ही नहीं मिलेगा तो वो वही बम्ब है जो फट ही नहीं पाएगा कभी भी। और ये आप तभी बना सकते हो अगर आप अपने ऊपर कंट्रोल कर लो। आप ये बात समझिएगा, आपको सहना नहीं है। ये अब इस बात को ऐसे मत ले जाइएगा कि सामने वाला कुछ भी कर रहा है, मार रहा है, पीट रहा है, अब्यूज कर रहा है तो हम सह रहे हैं। नहीं, वहाँ पर दूसरा तरीका निकल जाओ। नहीं रहना है, तुम्हें अपनी Life में ही नहीं रखना है और ना तुम्हारी ज़िंदगी में रहना है, खत्म। अगर निकल सकते हो, नहीं निकल सकते हो तो कंप्लेन कर दो। अगर आपके ऊपर कहीं पर भी फिजिकली कुछ भी हो रहा है, मेंटली आपको अब्यूज किया जा रहा है, इमोशनली आपको तकलीफ़ दी जा रही है, कंप्लेन कर दो। वो भी नहीं कर सकते हो तो कोई बात नहीं, फिर अपने आप को और ज़्यादा शक्तिशाली बनाओ। जितना ज़्यादा आपके अंदर पावर होगी, ऐसे लोग आपको हार्म नहीं कर सकते, आपको परेशान नहीं कर सकते, आप हर्ट नहीं होगे। लेकिन आप जैसे ही रिएक्ट करते हो, सामने वाले ने कुछ बोला, आपने पलट के बोला, फिर उसने कुछ बोला, फिर पलट के बोला, ये बात बढ़ेगी और ये बढ़ेगी तो वो उसका तो मज़ा आ रहे हैं, उसको तो चाहिए ये था ना यार, वो एक्शन ही इसलिए ले रहा था ताकि आप रिएक्ट करो। मुझे करना ही नहीं है रिएक्शन, मुझे करना ही नहीं है रिएक्शन। और अगर करना है तो सही तरीके से रिस्पॉन्ड करना है। अब रिस्पॉन्ड का भी मैं आपको एक तरीका बताऊँ, मुझे कभी कभार ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं, कुछ लड़के होते हैं वो ऐसे कमेंट कर देते हैं, अरे मैडम आप ये बताओ आपको कैसे पटाया जाए। तो मैं उसको यही बोलती हूँ, भाई आजा, तो तो पटी गया, तो मेरा भाई है, आजा, जीजा से भी मिल जाइयो, भांजा से भी मिल लियो, हो गया रिश्ता, हो गए ना पटम पटाई, अभी क्या करना है। तो आपने सही तरीके से रिस्पॉन्ड कर दिया। अभी सामने वाला क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा और छिछोरा होगा तो दो चार और बातें बोलेगा, लेकिन अब मुझे पता है कि इसको ना रिस्पॉन्ड करना है ना रिएक्ट करना है। अपनी तरफ़ से पहले अपना सेफ़ साइड लेकर के चलना है, पहली कोशिश करनी है, भैया हमने रिस्पॉन्ड करके देख लिया, अच्छे तरीके से बात बनाने की कोशिश कर ली, नहीं बनी कोई बात नहीं, आप अपने रास्ते हम अपने रास्ते, हम कुछ करेंगे ही नहीं, हम आपके वो फटने वाले बम्ब को हमेशा एक फुस्सी बन, बना करके छोड़ देंगे। उसके बाद देखो क्या होता है। आपको छोड़ना पड़ेगा, आपको यहाँ से अपने अंदर एक मजबूती लेकर के आनी पड़ेगी। ये वो कोई इंसान नहीं है, इसके अंदर कुछ भी ताकत नहीं है मेरे मानसिक शांति को भंग करने की, मैं इसको वो परमिशन नहीं दे रहा, नहीं दे रही, बस बात खत्म, बस बात खत्म। और ये शक्ति आनी बहुत ज्यादा जरूरी है। आज हम जितना ज्यादा डिप्रेशन में हैं, परेशान हैं, दुखी हैं, ऐसे लोगों की वजह से तो हो रहे हैं। उनको तो मजा आ रहा था, क्यों? क्योंकि वो भी कहीं से दुखी हैं, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं से अपने अंदर, लेकिन अगर उन्होंने उस चीज को अपने अंदर लाते लाते सीखा नहीं है तो हम भी वही ना करें। हम उस इंसान का वो एक टॉक्सिक बिहेवियर झेलते रहें, क्यों, किस खुशी में? बल्कि इससे चांसेस ये हो जाएँगे हम कड़वे हो जाएँगे, हम दुखी रहेंगे, हम डिप्रेशन का शिकार हो जाएँगे और फिर हम भी यही करेंगे। और फिर हम जब बहुत प्यारे धर्मात्मा इंसान बनेंगे तो हम इसी को सदा सुधारने की कोशिश करेंगे, जैसे कि हम तो यही पैदा ही इसलिए हुए थे इसे सुधारने के लिए।
आपको ये समझना पड़ेगा, वो इंसान अपने रिएक्शन से, अपने एक्शन से, अपनी अपब्रिंगिंग से, अपने खुद के सोच विचार से, अपनी चीजों से ऐसा बना है और ऐसा बनने के बाद अब उसके अंदर मैं ये ताकत नहीं दे सकती, नहीं दे सकता कि वो मुझे भी वैसा बनाए या वो मुझे वैसा बनाए जैसा वो चाहता है, क्योंकि वो कभी भी सेटिस्फाई नहीं होगा। ऐसे लोग कभी भी सेटिस्फाई नहीं होते। वो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, चौथे के बाद पांचवा आपको पेन देते ही रहेंगे और आप पेन लेते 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 तकलीफों का इतना शिकार हो जाएंगे कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि अब आपको अपनी लाइफ में करना क्या है। तो ऐसे में रिएक्ट करना बंद कर दो और अगर लग रहा है कि कुछ ज्यादा ही हो रहा है आपके साथ तो प्लीज जाएं, बिना डरे कंप्लेन करें, अपने लिए स्टैंड लें, अपने लिए खड़े हो जाएं, अपने लिए मजबूत हो जाएं। ऐसे लोगों को अपनी मानसिक शांति बिल्कुल भी भंग ना करने दें। अपने लिए खड़ा होना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है बहुत बार, अपने लिए लड़ना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है बहुत बार। हम यही सोचते रहते हैं नहीं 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 नहीं, हाय मैं इसको सही कर दूं, हाय मैं इसको सही कर दूं। भाई ये सोचो, मैंने एक साल, दो साल, तीन साल लगा दिए इसको सही करने पे, लेकिन क्या सच में मैंने इस पृथ्वी में इसी इंसान को सही करने के लिए जन्म लिया है? इससे तो बेटर मैं जाकर के अनाथालयों में अपना समय लगा दूं यार, मैं वृद्धाश्रम में जाकर के वहां पर बहुत सारे माता पिता हैं उनको जाकर के देख लूं, उनकी सेवा कर लूं, कुछ तो मिलेगा। एक बंदे को सही करके क्या मिलने वाला है बताओ मुझे। आपने अपनी कोशिशें कर ली ना, मुझे पता है हम टॉक्सिक बंदे पे बहुत कोशिश करते हैं, टॉक्सिक बंदी पे बहुत कोशिश करते हैं, मैंने खुद करी है, लेकिन एक टाइम के बाद में मुझे लगा नहीं, ये एक पे कोशिश करने की बजाय मैं दस पंद्रह ऐसे लोगों के ऊपर ना काम करने लग जाऊं, ऐसे लोगों को ना वो एनर्जी देने लग जाऊं जो लोग सच में इस चीज के लिए ग्रेटफुल होंगे। तो मैं एक ही क्यों चूज करूं, मैं ज्यादा क्यों ना चूज करूं, मैं ज्यादा बच्चों को क्यों ना चूज करूं, मैं ज्यादा उन लोगों को क्यों ना चूज करूं, मैं ज्यादा देने की जब कैपेबल हूं तो क्यों ना मैं चूज करूं, क्यों ये एक, ये हम अपनी जिंदगी में कर रहे हैं। अगर ऐसा कुछ भी है ना, बी केयरफुल, बी अवेयर, अपने माइंड को ये समझाओ, अपने आप से बात करो, इसी के लिए इस धरती पे जन्म लिया है क्या? और अगर इसी के लिए धरती पे जन्म लिया है और समाज सुधारक ही बनना है तो एक का क्यों? इसको छोड़ करके बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके लिए हम समाज सुधारक का काम कर सकते हैं, जहां पर अप्रिशिएशन अप्रिशिएशन भी मिलेगा, हमें लोग अप्रिशिएट भी करेंगे। ठीक है, अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.